हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे chapter quadratic equations of class tenth ICSE from Selina concise book exercise 5C का फिफ्थ सम। तो चलिए शुरू करते हैं। सॉल्व this. अब हमें पता है कि हम Quadratic Equation चैप्टर सॉल्व कर रहे हैं। Quadratic Equation जो होती है वो इस टाइप की होती है, a x square plus b x plus c is equal to zero. ठीक, बट यहाँ पे जो हमें इक्वेशन दी गई है वहाँ पे है x raise to power four. तो इस केस में हमें क्या करना है, इसको पहले कन्वर्ट करना है Quadratic Equation में, फिर उसे सॉल्व करना है। अब कन्वर्ट कैसे करना है वो आपको ध्यान से देखना है, तो वीडियो को एंड तक देखना। सबसे पहला काम हम लोग क्या करेंगे कि x raise to power four को इस तरीके से लिख लेंगे, x का स्क्वायर ऊपर फर्दर स्क्वायर। आप इसको सॉल्व करोगे टू टू ज़ा फोर, ये पावर फोर ही रहेगी। ठीक, अब माइनस टू एक्स इसको इस तरीके से लिख लो, minus three is equal to zero. अब अगर आप दो सेकंड के लिए इस ऊपर वाले टू को जो स्क्वायर है यहाँ पे वो भूल जाओ तो आपके पास क्या बचेगा, ये ऊपर वाला टू अगर आप छोड़ दो यहाँ पे भी यहाँ पे भी, तो आपके पास बचेगा क्या, x square minus two x minus three is equal to zero. मतलब कि ये Quadratic Equation बन गई, जो मैंने आपको बोला कि हमें पहले इसको क्वाड्रेटिक में कन्वर्ट करना है, फिर सॉल्व करना है, फिर एंड पे देखेंगे हमें क्या करना है। तो यहाँ पे हम इससे पहले एक और स्टेप करना है, लेट कर लेना है, मान लेना है कि जो एक्स स्क्वायर है वो किसके बराबर है, वाई के। सपोज किया हमने कि जो एक्स स्क्वायर है वो वाई के बराबर है, मतलब कि हम एक्स स्क्वायर की जगह पे यहाँ पे क्या लिख देंगे, वाई लिख देंगे। अब अगर हम एक्स स्क्वायर की जगह पे वाई लिखेंगे तो ये ऊपर वाला स्क्वायर एज इट इज आ जाएगा, minus two as it is, फिर से एक्स स्क्वायर की जगह पे हमने क्या लिख दिया, y minus three is equal to zero. अब ये बन गई एग्जैक्ट Quadratic Equation. अब हमें इसको सॉल्व करना है। इसने ये नहीं बोला कि इसको Factorisation Method से करो या कौन से मेथड से करो, कुछ नहीं बोला। तो आपकी मर्जी है, चाहे फैक्टराइजेशन लगाओ, चाहे Completing Square लगाओ, चाहे QuadraticFormula लगाओ, आप किसी भी मेथड से इसे सॉल्व कर सकते हो। बट यहाँ पे हम इसे सॉल्व करेंगे Factorisation Method से। तो Factorisation Method के लिए हम लोग क्या करते हैं, जो कांस्टेंट नंबर होता है और जो एक्स स्क्वायर या वाई स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट होता है उन दोनों को आपस में क्या करते हैं, मल्टीप्लाई। ठीक है, मल्टीप्लाई करते हैं। फिर क्या करते हैं, जो मिडल टर्म होती है उसको स्प्लिट करते हैं। स्प्लिट करने का मतलब कि टू वाई को तोड़ के दो टर्म्स में लिखना है। उन दो टर्म्स को प्लस माइनस करने पर टू आना चाहिए, टू वाई आना चाहिए, और मल्टीप्लाई करने पर कितना आना चाहिए, थ्री आना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, वाई स्क्वायर यहाँ पे लिखेंगे, जो हमें टू चाहिए वो नेगेटिव चाहिए, तो इसलिए क्या करेंगे, नेगेटिव ऑफ थ्री वाई लेंगे, पॉजिटिव वाई लेंगे। अब आप देख सकते हो कि प्लस माइनस करने पर माइनस टू बन जाएगा, मल्टीप्लाई करने पर थ्री बन जाएगा, ये जो हमने बनाया था यहाँ पे is equal, sorry minus three as it is is equal to zero. ठीक है, अगर आपको यहाँ पे कोई कॉम्प्लिकेटेड आ जाता है कोई इक्वेशन जिसको आपका मतलब जो फैक्टर है वो आप अच्छे से नहीं उसका फाइंड आउट कर पा रहे हो, तो मैंने एक अलग से वीडियो डाल रखी है जिसमें मैंने एक ट्रिक बताई है, आप लोग इजीली फैक्टर्स कैसे फाइंड आउट कर सकते हो, वो मेरे चैनल पे अवेलेबल है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वो देख सकते हो। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इसके बाद इन दोनों में से y को निकाल लेंगे कॉमन, अंदर क्या बच जाएगा हमारे पास y माइनस थ्री। अब हमें जो दूसरी ब्रैकेट बनानी होती है वो भी बिल्कुल ऐसी ही बनानी होती है। तो यहाँ पे आप देखिए कि क्या इन दोनों में कोई फ़र्क है, y पॉजिटिव है, थ्री जो है वो नेगेटिव है, कोई फ़र्क नहीं है, तो सिंपली हमें सिर्फ वन ही लिखेंगे यहाँ पे कॉमन। अगर कोई कॉमन चीज़ निकालने की ना ज़रूरत पड़े तो हम वन लिख देते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए y minus three, y minus three दोनों में है, तो हम बाहर निकाल लेंगे कॉमन, अंदर क्या बच जाएगा हमारे पास y, इधर क्या बच गया plus one is equal to zero. अब दो नंबर का प्रोडक्ट कब ज़ीरो होता है, या तो पहले वाला ज़ीरो हो या दूसरे वाला ज़ीरो हो, ठीक है ना। इस तरीके से या तो आप ज़ीरो इंटू टू करो तो ज़ीरो आंसर आएगा, या आप टू इंटू ज़ीरो करो तो आंसर ज़ीरो आएगा। तो यहाँ पे हमने लिखा इधर पहले वाला इज इक्वल टू ज़ीरो और दूसरे वाला इज इक्वल टू ज़ीरो, तो यहाँ से y की वैल्यू आपके पास कितनी आ जाएगी थ्री, यहाँ से y की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास माइनस वन। बट हमें पता है कि y हमने खुद लेट किया था, जो हमारा क्वेश्चन है वो x में है तो हमारा आंसर भी x में होना चाहिए। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, y किसके बराबर था, x के बराबर, तो यहाँ पे लिख दो x square is equal to three, यहाँ पे भी लिख दो x square is equal to minus one. हमें वैल्यू निकालनी है x की, बट यहाँ पे है एक्स स्क्वायर, तो आप क्या करोगे, x को इधर रखोगे, स्क्वायर जब दूसरी साइड पे जाता है तो वो क्या बन जाता है रूट, और साथ में कौन सा साइन आ जाता है प्लस माइनस का। पहले भी मैंने आप लोगों को बताया हुआ है कि जब भी स्क्वायर को आप दूसरी साइड पे लेके जाते हो तो रूट बन जाता है और साथ में प्लस माइनस का साइन आता है। अब इस केस में देखिए x is equal to root of minus one, और यहाँ पे एक बात बहुत ध्यान से देखना कि जो नेगेटिव नंबर होता है ना उसका रूट हम कभी भी फाइंड आउट नहीं कर सकते, तो इसलिए हम इसको क्या बोल देते हैं, imaginary number, which is imaginary, are कर दो क्योंकि प्लस माइनस का साइन है, विच आर इमेजिनरी, ठीक है, इमेजिनरी। तो यहाँ पे ये जो इमेजिनरी का कॉन्सेप्ट है अभी आपको बिल्कुल नहीं पता, मुझे पता है, बट ये आपको प्लस वन में ये वाला कॉन्सेप्ट आता है। फॉर the timing सिर्फ इतना याद रखो कि जो रूट में अगर नेगेटिव साइन आ जाता है तो उसको हम इमेजिनरी बोल देते हैं। तो ये वाला जो रूट है वो एग्जिस्ट नहीं करता अगर इमेजिनरी है तो। देयरफॉर रूट आपके पास कौन से आ जाएंगे, एक तो प्लस रूट थ्री आ जाएगा और एक माइनस रूट थ्री आ जाएगा, ये आपका आंसर आ जाएगा। और जो इसका सेकंड पार्ट है वो भी बिल्कुल आपको इसी तरीके से करना है कि एक्स रेज टू पावर फोर को इस तरीके से लिख लेना है, फिर लेट कर लेना वाई के बराबर। ये आपको खुद ट्राई करना है। अगर कोई प्रॉब्लम आएगी तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हो। If you like this video please hit the like button and subscribe to my channel.